नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। एनएसी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय कमांडर ashok raut जी का एनएसी मुख्यालय टीम सहित दिनांक 6/2/2023 से लेकर 12/2/2023 तक दिल्ली का दौरा यहां पर किया है। इस दरमियान पेंशन वृद्धि से संबंधित सभी कार्यालय, सभी महानुभाव एक स्वर में वृद्ध पेंशन का समर्थन करें व इस ज्वलंत समस्या का समाधान तुरंत किया जाए, इसी उद्देश्य से एक सफलतम प्रयास किया गया है। माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी, माननीय केंद्रीय मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी, केंद्रीय राज्य कानून मंत्री Shri S P Singh Baghel, central provident fund commissioner माननीय सुश्री नीलम समी राव, माननीय सीबीटी सदस्य सहित पेंशनर्स के शुभचिंतक महत्वपूर्ण महाअनुभव से भेंट व विस्तारपूर्वक चर्चा की गई है। सभी महानुभावों ने EPS 95 पेंशनर्स के प्रति करुणा भाव व कर्तव्य निष्ठा का भाव दिखाया है। दिनांक 6/2/2023 को सुश्री हिनाताई गावित सांसद नंदुरबार से पेंशनर्स की समस्याओं को लेकर विस्तार से चर्चा की गई और उन्होंने आश्वासन दिया कि इस मुद्दे को वह ऊपर तक पहुंचाएगी और माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी का समर्थन भी करेगी। इसके बाद डॉक्टर महेंद्र भाई मुंजपरा महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री से भेंट की गई। माननीय मंत्री महोदय ने बताया कि एनएसी के गुजरात के नेता श्री आर सी पटेल आदि हमारे संपर्क में हैं और इस विषय को प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में है और यह विषय प्रधानमंत्री जी के भी संज्ञान में है। हमारे स्तर पर जो भी किया जा सकता है वह हम जरूर करते रहेंगे। इसके बाद बीजेपी मुख्यालय दिल्ली में दिनांक 6/2/2023 को भेंट की गई। माननीय श्री अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री से यहाँ पर भेंट की व चर्चा हुई। माननीय मंत्री महोदय ने बताया कि EPS 95 पेंशनर्स की परिस्थिति, उनकी समस्याएं, एनएसी के द्वारा किए जा रहे आंदोलनों की उन्हें जानकारी है। मैं आपकी भावनाओं तथा तथ्यों को श्रम मंत्री व प्रधानमंत्री जी तक शीघ्र पहुंचाऊंगा। इसके बाद एनएसी टीम की ओर से माननीय श्री विनोद तावड़े महासचिव बीजेपी से भेंट की गई व चर्चा की गई। माननीय श्री विनोद तावड़े जी ने भी बड़े ही स्पष्ट शब्दों में कहा कि EPS 95 पेंशनर्स की गंभीर परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए मैं स्वयं बीजेपी अध्यक्ष महोदय से इस विषय पर बात करूंगा वह पेंशनर्स को न्याय दिलाने का पूरा प्रयास करूंगा। इसके बाद डॉक्टर श्री सुभाष भामरे जी सांसद धुलिया व भूतपूर्व रक्षा राज्य मंत्री से भी भेंट की गई। माननीय सांसद महोदय जी ने भी EPS 95 पेंशनर्स की समस्याओं को ध्यान से सुना वह कहा कि एनएसी के प्रतिनिधिमंडल के साथ माननीय श्रम मंत्री जी से मिल चुका हूं, वह अभी भी संपर्क बनाए हुए हूं। इस विषय पर जो भी मुझसे संभव होगा वह प्रयत्न जरूर करूंगा। इसके बाद माननीय doctor T V Somanathan ji से भी एनएसी चीफ ashok raut जी की यहाँ पर बात हुई। वह उन्हें जो है ज्ञापन भी सौंपे गए। मिनिमम व हायर पेंशन संबंधित महत्वपूर्ण दस्तावेज भी उन्हें यहाँ पर दिए गए। NAC chief commander ashok raut ने कहा कि महोदय, माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में आपके साथ हमारे संगठन के संपर्क हुए, मीटिंग हुई, वह इसे जो है एक वर्ष बीत चुके हैं। उस मीटिंग में मिनिमम व हायर पेंशन NAC के इंजीनियरिंग कविश डांगे समिति की रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी, लेकिन अब तक उस पर जो है कोई ठोस निर्णय निकल कर नहीं आया है। इस पर वित्त सचिव की ओर से कहा गया कि आपकी ओर से किए जा रहे प्रयासों की उन्हें जो है संज्ञान है, वह मुझे सभी बातें अच्छी तरह से याद है, मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश जरूर करूंगा। इसके बाद उन्होंने माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी सांसद मथुरा से भी यहां पर मुलाकात की। NAC चीफ माननीय कमांडर ashok raut जी ने EPS 95 पेंशनर्स की शुभचिंतक माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी से भेंट कर उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त की। माननीय doctor Shri T V Somanathan ji केंद्रीय वित्त सचिव के साथ हुई मीटिंग व चर्चा का विस्तार सहित जानकारी दी। साथ ही दिनांक 8/2/2023 को दोपहर में माननीय सुश्री नीलम समीराव केंद्रीय प्रोवाइडेड फंड कमिश्नर महोदय के साथ संपन्न होने वाली मीटिंग की जानकारी भी दी। माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी ने दोनों मीटिंग के विषय में जानकारी प्राप्त करने के बाद आप सभी केवल समस्या ही नहीं बता रहे, उनके समाधानों का सुझाव भी दे रहे हैं। यह अच्छी बात है। मैं पिछले 4 वर्षों से आप सभी के कार्य में लगी हुई हूं और अभी भी कोशिश कर रही हूं कि आप सभी वृद्ध पेंशनर्स की जल्द से जल्द सफलतापूर्वक अच्छे परिणाम पेंशन राशि में मिले। आगे जब श्री रावत जी ने माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी को बताया कि हम NAC के प्रतिनिधि मंडल के साथ माननीय केंद्रीय श्रम सचिव महोदय के साथ मीटिंग करना चाहते थे, लेकिन श्रम मंत्रालय से फोन द्वारा बताया गया कि माननीय केंद्रीय श्रम सचिव महोदय उपलब्ध नहीं है, इसीलिए आपकी मीटिंग CPFC के साथ होना तय है। इस पर माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी ने कहा कि हम आपकी मीटिंग माननीय श्रम मंत्री जी के साथ करवाएंगे। तो इस तरह से EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन वृद्धि को लेकर NAC राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष और NAC की कार्यकारिणी टीम के सहित दिल्ली के कई पदाधिकारियों के साथ यहाँ पर मीटिंग संपन्न हुई है और EPS 95 पेंशन वृद्धि के लिए प्रयास किए गए हैं। आई होप ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।